Hello friends, welcome to Zaike Da Tashan. अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो do subscribe my channel, like it, comment and do share a lot with your family and friends. तो चलिए बनाते हैं आज की रेसिपी। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिल्कुल restaurant स्टाइल में mixveg. तो ठंड है और मिक्स वेजिटेबल इस टाइम पे आपको बहुत अच्छी क्वालिटी में, साथ ही साथ बहुत अच्छी वैरायटी में मिल सकती है। तो फिर चलिए बनाते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया, उसको गर्म करके उसमें Jeera तड़काया। अब मैं यहाँ पे छोटा-छोटा अदरक चॉप करके डाला है। हरी मिर्च डाल रही हूँ, ये थोड़ी medium तीखी है इसलिए मैंने ज़्यादा डाली है। अगर आपके पास ज़्यादा तीखी वाली हो तो थोड़ी क्वांटिटी कम कर दीजिएगा। एक बात ज़रूर याद रखिए, ये सब्जी हमको सरसों के तेल में बनाएंगे, ना कि रिफाइंड ऑयल में। उससे जो इसका टेस्ट है वो एक्चुअल में ढाबा या फिर restaurant टाइप के आएगा। अब देखिए मैंने इसमें डाली है kashmiri lal mirch चम्मच भर के, देगी मत डालिए, कश्मीरी डालिए। प्याज को मैंने दो प्याज लिए, उसको medium चॉप करके डाला है। आप चाहें तो बारीक भी चॉप कर दीजिए, लेकिन जो mixveg होती है उसमें जो प्याज होती है अगर हम उसको sizes को थोड़ा सा बड़ा रखेंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही अलग आता है, एक सॉफ्ट स्वीट और क्रिस्पीनेस देता है। अब मैंने अपनी कढ़ाई को लिड से ढक दिया है। ढक के पकाएंगे, सिम आंच पे, तेज़ मत करिएगा क्योंकि तेज़ से ये नीचे लगने के चांसेस है। देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है और कलर इसका थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट आएगा। अब मैंने deseeded जो tomatoes हैं, करीबन यहाँ पे मैंने दो बड़े टमाटो लिए हैं, वो मैंने अच्छे से चॉप करके इसमें डाला है। sizes का इशू नहीं होता क्योंकि टमाटो ऑलरेडी सॉगी हो जाते हैं। नमक हम अभी यहाँ पे थोड़ा सा कम डालेंगे क्योंकि आगे आने वाले स्टेप्स में भी हम नमक का इस्तेमाल करेंगे। ढक के टमाटर और प्याज को मैंने इस तरीके से पका लिया है। ज़्यादा मैश मत करिएगा, थोड़ा खड़ा सब्ज़ी रहना है तो इसलिए ऐसे करिए। गाजर और मटर मैंने इस तरीके से यहाँ पे डाली है। ये देखिए गोभी को मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ, ये पीली इसलिए हो गई है क्योंकि काट के अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने इस गोभी को पानी में नमक और हल्दी डाल के थोड़ा सा तेज़ आंच में बॉईल किया है, सो that अगर छोटे-छोटे अगर कोई कीड़े रह भी गए हों तो वो किल हो जाएंगे। हालांकि इस समय की सीज़न की सब्जियों में नम कीड़े नहीं आते। अब देखिए इसमें मैंने नमक डाला है। याद रखिएगा नमक हम गोभी को पकाते वक्त भी यूज़ कर रहे हैं, इसलिए नमक को आप थोड़ा हाथ कंट्रोल करके रखिए, नहीं तो ऐसा ना हो कि बहुत ही ज़्यादा ननखरी सब्जी बन जाए। तो स्वाद अनुसार थोड़ा सा कम ही रखें तो चलेगा। अब सब्जियों को आप देखिए मैं कैसे इसको चला रही हूँ, क्योंकि हमें जो सब्जियां हैं वो घुटी हुई नहीं चाहिए हैं, थोड़ी सी खड़ी चाहिए। जैसे आपने देखा होगा ना restaurant वाले के आप जाते हैं तो अच्छे से पीसेस पीसेस पूरे अच्छे से दिखते हैं सब्जियों के, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम इसको ऐसे पकाएंगे।
पानी या तेल एक्स्ट्रा मत डालिए क्योंकि ऑलरेडी जो सब्जियां हैं वो अपना पानी ऊज़ आउट करेंगी ही। अब मैंने इसमें बहुत थोड़ी सी हल्दी डाली है, वो इसलिए क्योंकि गोभी को पकाने में भी मैंने हल्दी डाली थी, तो बाकी रिमेनिंग सब्जियों के लायक ही बस हल्दी हमें डालना है। अब देखिए यहाँ पे मैं डाल रही हूँ मेथी। मेथी को मैंने अच्छे से पहले वॉश किया है, फिर उसके अच्छे से बारीक चॉप कर लिया है और इस कंडीशन में हम मेथी डालेंगे सो that जो उसका ग्रीनपन है, यानी कि जो मेन क्लोरोफिल है और जो सब्जी की न्यूट्रिएंट्स हैं वो हीट के कारण ख़राब ना हो। हीट के कांटेक्ट में आते ही जो सब्जियाँ हैं, हरी सब्जियाँ, वो अपना न्यूट्रिएंट्स लूज़ आउट करती है। देखिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ दही, ना कि क्रीम। आगे बताती हूँ ऐसा क्यों। मैंने यहाँ पे डाला थोड़ा सा garam masal, मैं डाल रही हूँ अच्छे से दो चम्मच भर के धनिया पाउडर। अगर क्वांटिटी ज़्यादा है दो के तीन चम्मच कर दीजिए। ये देखिए मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा भूंजा हुआ medium वाला जीरा पाउडर। फिर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ sabji masala, जो कि मैंने खुद घर में बनाया है। sabji masala कैसे बनाते हैं ये मुझे बताइएगा, अगर आपको जानना है तो मैं आपके लिए वीडियो डालू डालूँगी। यहाँ पे मैंने डाला है फिर से भुना जीरा हुआ, लेकिन ये वाला थोड़ा सा ज़्यादा पका देना है, यानी कि थोड़ा सा जले से एक स्टेज पहले। उससे जो हमारी सब्जियाँ हैं उसमें बड़ा अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आता है। हल्दी भी मैं डाल रही हूँ, क्यों? क्योंकि जब हम दह-, दही में कोई भी मसाले हम डालते हैं तो वो बड़ा ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर साथ ही साथ कलर अपना देता है। दही का इस्तेमाल मैं यहाँ कर रही हूँ। मोस्टली क्या होता है कि जो restaurant वाले हैं या ढाबा वाले, वो ढेर सारा इसमें मलाई यानी कि क्रीम डालते हैं। मैं वो इसलिए नहीं पसंद करती हूँ। अगर हम इसको डेली बेसिस पे घर पे बना रहे हैं तो इतना मलाई वगैरह खाना भी सेहत के लिए हानिकारक है। हाँ, अगर आप इसको ओकेजनली बना रहे हैं तो बिल्कुल डालिए, लेकिन अगर आप दही किस इस तरीके से बनाएंगे, trust me at the end result आपको ये पता ही नहीं चलेगा कि आपकी सब्जी में आपने दही का इस्तेमाल किया है। खासी खास अब मैंने, आप देखिएगा मैंने अमचूर का इस्तेमाल नहीं किया है इस पूरी डिश में, तो जो दही है वो हमारी सब्जियों में एक अलग सी खटास देगा, यानी कि खट्टापन देगा, जो कि नेचुरल है और लोगों को प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो बस सब्जी बनके तैयार है। सब्जी को सर्व करने के बाद आप इसमें अच्छे से ऊपर हरा धनिया धुला हुआ चॉप करके सजाइए और इसको एंजॉय करें गरम गरम पूड़ियाँ या पराठे या फिर दाल चावल के साथ। मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you so much guys, enjoy cooking.